ने नहीं दिया था तो पहले उनको दिया, तो चाहे फॉरेस्ट राइट एक्ट है वो उनको दिया, पॉलिटिकल रिजर्वेशन जो है वो उनको दी, और उसके बाद आज वो पूरी तरह से लग रहा है कि वो पहाड़ियों के साथ भी इंसाफ करने जा रहे हैं, तो इसमें कोई बुरी बात तो नहीं है। हम हर मंच से ये कह रहे हैं कि हम हमारा हक जो है वो मांग रहे हैं, लेकिन हमें हमारा हक देते हुए केंद्र सरकार हमारे किसी भाई के हक में भाई के हक में से कुछ भी ना कम करे और हमें हमारा दे, हमारी मांग है ये। और सबसे बड़ी बात कि अगर हम ये कह रहे हैं हमारे गुज्जर बकरवाल भाई किसी भी फोरम से हमारे साथ बैठकर ये बात अगर करना चाहेंगे कि उनका हक उनसे कोई कम ना हो और हमें हमारा हक मिले, तो हम जॉइंटली भी इस चीज़ की डिमांड करने के लिए तैयार बैठे हैं। लेकिन मैं एक बात कह देना चाहूँगा, चाहे वो कोई भी पॉलिटिकल पार्टी हो और चाहे वो गुपकार वाले हों, ये जो गुज्जर और पहाड़ियों की बात को लेके हमारे इस इशू को डाइल्यूट करने की कोशिश की जा रही है, ये हम कभी भी बर्दाश्त नहीं करेंगे। और हमारे गुज्जर और पहाड़ी भाइयों में कोई आपस में कोई मतभेद नहीं है, हम एक हैं, एक थे, एक रहेंगे। यही हमारा आज का मेन मुद्दा है कि खंड मिश्री अस प्हाड़ी ते मिट्ठी बोली है, सांझी असानी ईद ते सांझी होली है।
जी सर, जी बताएं सर, आज की प्रेस कॉन्फ्रेंस।
देखिए, आज ये जो हमारे हम यहाँ राजौरी डाक बंगलो में इकट्ठे हुए हैं, बेसिकली इधर उधर की कभी Gupkar Alliance की बात आती है, कभी कोई पॉलिटिकल आदमी कुछ बातें करता है। इसमें हमारा, मैं कंडी कोटरंका से हूँ, वहाँ गुज्जर पहाड़ी एक ही थाली में खाते हैं और एक ही साथ रहते हैं। जैसे हमारी ढोकें, हमारे माल मवेशी, भेड़ बकरियाँ, ये सारी चीज़ें हम एक साथ ट्राइबल ट्राइबल करते हैं। मेरा आज का यहाँ पे बैठ के बात करने का मुद्दा सिर्फ यही है कि जैसे गुज्जर भाई हमारे हमारे हम जब शादियाँ करते हैं तो एक साथ बैठते हैं, हमारा मरना जीना होता तो एक साथ बैठते हैं हम। गुज्जर भाइयों को एसटी रिजर्वेशन मिली तो हमने उनका साथ दिया, गुज्जर भाइयों को स्कॉलरशिप मिला तो हम उनके साथ रहे, गुज्जर भाइयों को डिस्ट्रिक्ट की रिक्रूटमेंट के ख़िलाफ़ कोई बात मुद्दा था वहाँ हम उनके साथ रहे। तो कहीं ना कहीं फॉरेस्ट राइट एक्ट मिला हालिया दिनों में, तो हम सब मिलके गुज्जर भाई और हम सब मिलके उसका वेलकम किया। मैं इस मंच से ये मुखलसाना गुजारिश करता हूँ कि ये जो ये जो कुछ डिवाइड एंड रूल की पॉलिसी इख्तियार कर रहे हैं, मैं उनसे ये गुजारिश करता हूँ कि हमारे इस रिश्ते को तोड़ने की कोशिश ना की जाए। हम एक साथ हैं, एक समाज के एक रुकन हैं, हमें डिवाइड एंड रूल ना किया जाए। इस डिस्क्रिमिनेशन को कभी नहीं बर्दाश्त किया जाएगा। और जो इंटेलेक्चुअल तबके के लोग हैं वो हमारे साथ हैं। उन्होंने मुख्तलिफ़ जगहों में ये सारी स्टेटमेंट्स दी हैं कि ये जो पहाड़ियों का हक है एसटी स्टेटस, ये इनको दे दे दिया जाए। इसलिए मेरी मुखलसाना गुजारिश है कि किसी के बहकावे में ना आए और हम एक साथ होके, ये सारी पार्टियां जो हैं एक साथ होके तो हम अपना हक लें। एसटी स्टेटस ये हमारा हक है, हम इसके लिए आखिरी मोमेंट तक भी अपना हक मांगेंगे और छीनेंगे।
देखिए, सबसे पहले मैं एक चीज़ वाज़ेह करना चाहता हूँ, हमारा किसी कम्युनिटी के साथ, किसी भी ज़ात के लोग बंदे के साथ, हमारा किसी भी ज़ात के इंसान के साथ हमारा कोई भी किसी भी किस्म का उनके साथ कोई मसला नहीं है। हमारा गुज्जर बकरवाल कम्युनिटी वालों के साथ कोई इख्तलाफात नहीं है। हम नहीं चाहते हैं कि उन लोगों को डिस्टर्ब किया जाए या उनके किसी मसले को आ, हम आ, जाके उनसे बात करके ये चीज़ें सॉल्व करना चाहते हैं। और मैं इस मंच से उनको एक मैसेज देना चाहूँगा कि हम एसटी ज़रूर चाहते हैं, लेकिन आपके कोटा से या आपकी उस थाली में जो एसटी है उससे नहीं चाहिए हमें। अगर हम लेंगे, अगर हमें देगी सेंटर सेंट्रल गवर्नमेंट, अगर हमें एसटी देती भी है, अगर पहाड़ियों को एसटी मिलेगा, इंशाल्लाह मिलेगा भी, जब मिलेगा तो हम अपना ये जो फोर परसेंट का कोटा हमारे पास पीएसपी का है, हम इसको भी इंक्लूड करवाएंगे और हम कोशिश करेंगे कि ये एसटी का कोटा जो है इसको जो है एक्सीड करवाया जाए, इसको बढ़ाया जाए। प्लीज़, बहुत सारे लोग जो हैं आप लोगों को मिसगाइड करने की कोशिश कर रहे हैं, आपके दिमागों में मिसकंसेप्शन डालने की कोशिश कर रहे हैं कि ये आपके कोटा से आपका हक ले रहे हैं। देखिए, ये किसी का हक नहीं होता है। इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में हर किसी का हक है। सिर्फ शेड्यूल ट्राइब आपने लिया है, शेड्यूल ट्राइब में टोटल बारह ट्राइब्स हैं और हर अगर ऐसा होगा तो गुज्जर बकरवाल ये भी क्लेम कर सकते हैं कि बाकी वालों को क्यों दिया। ऐसा नहीं है। इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन ये हमारा हक है, हमारा राइट है, हमारी लड़ाई सेंटर के साथ है, हमारी लड़ाई सिस्टम के साथ है जो हम वहाँ से मांग कर रहे हैं एसटी स्टेटस की। दूसरी बात मैं एक चीज़ और आपको बता दूँ कि जिस तरह से गुपकार डिक्लेरेशन जो है, इन्होंने गुपकार की मीटिंग में जिस तरह से कहा है कि इसको डिवाइड एंड रूल की तरह इस्तेमाल किया जा रहा है, तो आपके पास भी मौका था, आप लोग दे देते, आज ये नौबत नहीं आती। टू बी वेरी क्लियर, ये डायरेक्ट मैसेज मैं एनसी और पीडीपी को ये देना चाहता हूँ कि अगर आप लोग सच में चाहते थे ये चीज़, अगर आपको सच में लगता है ये डिवाइड एंड रूल की पॉलिसी है, देन आप लोगों ने सत्तर साल रूल किया है तो आप लोगों ने क्यों नहीं दिया, एनसी ने क्यों नहीं दिया? और आज ये हालात जो पहाड़ियों के हैं ये आप लोगों ने क्रिएट किए हैं। तो प्लीज़ गुज्जर बकरवाल भाइयों के से मेरी अपील है कि प्लीज़ पीस को बना के रखें, किसी का कोई हक कहीं नहीं जा रहा है, सब कुछ सही है और सही दिशा में जा रहा है। Thank you so much.
जी सर, बताएं।
साढ़ा अज्ज प्रैस कांफ्रेंस करने ना इ'यो मुद्दा ऐ कि जेह्ड़े लोक साढ़े आपस बिच प्हाड़ियां ते गुज्जरां गी लड़ाने दी कोशिश करने पे न, अस उ'नें गी इ'यै इस प्रैस कांफ्रेंस तुस मीडिया ने जरिए एह् चीज़ आखने चाह्न्ने आं कि तुस असेंगी लड़ाओ ना, अस लोक आपस बिच प्यार अखलाक नाल रैह्ने आं, साढ़ियां बावलियां इक न, साढ़ियां ढोकां इक न, साढ़ा हर चीज़ इक ऐ, तुस असेंगी लड़ाओ ना। पिछले दिनें फॉरेस्ट एक्ट आया, असां खुशी नाल इजहार कीता, असां उ'नें लोकां गी नाल होई दा फाइलां बनाई दित्तियां, नाल होई दा कारोबार कराए। जिसलै साढ़ा कोई कारोबार होना तां कि'यां कुछ लोक ऐसे शरारती तत्व न जेह्ड़े असां गी खराब करने न और साढ़े काज गी खराब करने पे न। अस सैंट्रल गौरमेंट गी अपील करने आं कि जेह्ड़ा साढ़ा काज ऐ इसी जल्दी से जल्दी तोड़ नभाया जाए और अग्गें असां कोशिश करां। शुक्रिया।
आज ये जो प्रेस कॉन्फ्रेंस हम राजौरी में कर रहे हैं, उसका जो माने है वो ये है कि जम्मू कश्मीर में राजौरी पुंछ में, उड़ी करनाह में, हमारे इन खित्तों में जितने भी रहने वाले हमारे गुजर, बकरवाल, पहाड़ी, हम लोग भाई भाई थे, भाई भाई हैं और भाई भाई रहेंगे। इसमें किसी को भी संशय नहीं होना चाहिए, चाहे वो पॉलिटिकल पार्टी कोई हो, चाहे वो गुपकार वाले हों, चाहे कोई भी हो। प्रेस कॉन्फ्रेंस आज जो हम कर रहे हैं वो इसलिए कर रहे हैं कि डीलिमिटेशन कमीशन की रिपोर्ट के बाद कल जब गुपकार वालों ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की और उसमें वो अपना रोष प्रकट कर रहे थे कि ये ठीक नहीं हो रहा, ये उनका मानना है। जम्मू खित्ता में हम रहने वाले लोग जो इस नाइंसाफ़ी को झेल रहे थे सत्तर सालों से, हम लोगों ने तो डीलिमिटेशन जो कमीशन है उसके इस फैसले का वेलकम किया है, खुशामदीद कहा है कि कम से कम जम्मू खित्ते को अगर छः सीटें मिल रही हैं या कल फाइनल हो जाती हैं तो उसमें हम लोगों को तो खुशी होनी है, हमने तो उनका वेलकम करना ही है। दूसरी बात, अगर कश्मीर में वो एक सीट दे रहे हैं, उसके ऊपर हमारे उन भाइयों को कोई नाराज़गी है तो वो आईनी तौर पर अपनी बात को रखे, हमें उसमें कोई इतराज़ नहीं है। कोई भी वर्ग, कोई भी कम्युनिटी अपना आईनी हक जो है वो उसमें अपनी बात करें, हमारी तरफ से कोई इतराज़ नहीं है। लेकिन कल गुपकार की प्रेस कॉन्फ्रेंस में बात करते करते उन्होंने गुजर और पहाड़ियों को बीच में लाकर उन्होंने एक नया तनासुब खड़ा करने की जो कोशिश की, हम अपने इस मंच के द्वारा ये कह देना चाहते हैं, चाहे कोई पॉलिटिकल पार्टी हो, चाहे गुपकार वाले हों, वो हम भाइयों में कोई नया तनासुब खड़ा करने की कोशिश ना करें, क्योंकि उनके इशारों पर ही कुछ नौजवान अलग अलग तरह से अपने बयानबाजी जो है वो इन दिनों में कर रहे हैं, जबकि हमारे जितने भी पहाड़ी वर्ग के लोग हैं या जितने भी लोग इस मूवमेंट को लेकर चल रहे हैं, हमारी ओर से एक बात बिल्कुल साफ है कि इस समय जो केंद्र की सरकार है, अगर उन्होंने हमारे गुजर बकरवाल भाइयों को उनका जो हक।